हेलो फ्रेंड्स, गांव की सिलाई में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि blouse cutting करते हुए आप ब्लाउज का नाप किस तरह लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक ब्लाउज लिया है, तो ब्लाउज को कैसे नाप कर हम कपड़े पर कटिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको इस वीडियो में ब्लाउज नापने का तरीका बताएंगे कि ब्लाउज को कैसे नापा जाता है। तो यहाँ पर हम एक ब्लाउज लिए हैं, तो इसे सबसे पहले हम अच्छे से खोलकर इस तरह अच्छे से इसे बिछा लेंगे। तो हमने ये ब्लाउज को अच्छी तरह बिछा लिया है। तो सबसे पहले हमें ब्लाउज में क्या नापना होता है, तो सबसे पहले हम ब्लाउज का जो है चेस्ट नाप करेंगे। तो ये रहा हमारा चेस्ट मतलब सीना। तो इसे आपको बीच से हुक को बंद कर लेना है और इसे दोनों तरफ से इस साइड से इस तरह खींचते हुए यहाँ से इंची टेप को लगाना है और दूसरे सिरे पे आपको इस तरह रखना है। तो यहाँ पर हमारा ये देखिए अठारह इंच का ये सीना चेस्ट हमारा नाप है। तो आपको अठारह का एक भाग नौ इंच, तो फुल नाप हमारा हुआ छत्तीस इंच। तो हमें छत्तीस में छत्तीस इंच हमारा पूरा गोलाई चेस्ट हमारा छत्तीस इंच है। तो छत्तीस का आधा अठारह इंच, अठारह पे एक नाप करेंगे हम नौ इंच पे। तो नौ इंच का आप निशान लगाने के बाद दो इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए। फिर उसके बाद हम लंबाई की नाप करेंगे। इस तरह ब्लाउज को आप उल्टा कर लीजिए और ये जो मुड्ढे की सिलाई है यहाँ से आपको इंची टेप को लेना है और इस तरह लंबाई को खींचते हुए आराम से नाप करना है। तो ये लंबाई हमारी साढ़े तेरह इंच है, तो हमें फिटिंग नाप साढ़े तेरह इंच है। तो हमें आधी इंच मुड्ढे की तरफ सिलाई, तो साढ़े तेरह मतलब चौदह और एक इंच नीचे की साइड में, तो आपको पंद्रह इंच पे इसकी कटिंग करनी है लंबाई की। फिर उसके बाद आपको ये पीछे की जो गला है हमारा उस उसका नाप लेना है। तो इस तरह इंच टेप उठाइए और ये देखिए नौ इंच पर गले की कटिंग हुई है। तो नौ इंच में आधा इंच आप मुड्ढे की तरफ सिलाई के लिए रख लीजिए। साढ़े नौ इंच पर पीछे वाले पार्ट पे गले की कटिंग होगी। तो इस तरह हम फिर से ब्लाउज को सीधा कर लेंगे। तो हमें इस तरह कंधे को अच्छी तरह बिछा कर नापना है।
तो यहाँ से हमें आर्म होल, ये आर्म होल है और ये दूसरा सिरा आर्म होल का है। यहाँ से आपको इंची टेप को लगाना है और इस तरह हम नाप करेंगे। तो यहाँ पर साढ़े दस इंच पे कंधे का नाप हुआ है। तो आप डीप नेक गला बनाना चाहते हैं तो ठीक है, अगर बोट नेक गला बनाना चाहते हैं तो उसका नाप दूसरा रहेगा, क्योंकि ये डीप नेक गले में की कटिंग हुई है तो इसलिए कंधे का नाप ग्यारह इंच पे इसकी कटिंग हुई है। तो ग्यारह का आधा साढ़े पाँच इंच हम ये कंधे को हमने रखा हुआ है। तो अब इस तरह आप आगे का जो हमारे गले की कटिंग हुई है अब इसका नाप करिए। तो यहाँ से इंची टेप उठाइए, तो ये हमारा बनकर रेडी हुआ है छः इंच पर। तो इसे हम आधी इंच सिलाई मार्जिन के लिए साढ़े छः इंच पर कटिंग करेंगे। फिर उसके बाद आप बाजू की नाप ले लीजिए। तो यहाँ से आपकी बाजू की नाप साढ़े पाँच इंच है, तो आधे इंच ऊपर की सिलाई के लिए और एक इंच नीचे की साइड, सिंपल कपड़ा है तो एक इंच, अगर अस्तरदार है तो आधे इंच। तो इस तरह आप डेढ़ इंच एक्स्ट्रा कपड़े को बढ़ा लीजिए या एक इंच। तो इस तरह पूरे ब्लाउज का नाप हुआ। तो इसी तरह हम ब्लाउज को हर एक वीडियो में नाप कर कपड़े पर कटिंग करते हैं। तो आप भी ब्लाउज को अच्छे से नाप कर समझ लीजिए, फिर उसके बाद कटिंग को आप आसानी से कर सकते हैं। तो आज तक की वीडियो यहीं तक। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।